अगला बहुत ही जरूरी तीसरा पाठ है और तीसरा पाठ है शब्द। शब्दों को हम इंग्लिश ग्रामर में word भी कहते हैं। शब्द क्या चीज होते हैं हम इसे समझते हैं, और अगर यहां हम समझ जाएंगे तो हम इंग्लिश ग्रामर में भी वर्ड्स के बारे में काफी हद तक चीजें समझ जाएंगे। देखिए, वर्णों को मिलाकर शब्द बनाया जाता है। पिछले पाठ में हमने वर्णों के बारे में सीखा था और कुल हमने बावन वर्ण वर्ण देखे थे। तो यहां कहा गया है जब हम वर्णों को मिलाते हैं तो हम वर्णों को मिलाकर शब्द बना सकते हैं। हर शब्द का कोई ना कोई अर्थ होता है। जैसे आइए हम देखते हैं, क एक वर्ण है, म एक वर्ण है और ल एक वर्ण है। इन तीनों वर्ण से शब्द बनाकर देखते हैं। पहला शब्द इसके लिए बन सकता है क प्लस म प्लस ल कमल। दूसरा शब्द ल म क लमक। तीसरा शब्द क ल म कलम। यहां हमने इन तीनों वर्णों के मेल से कुछ-कुछ शब्द बनाए हैं, लेकिन अब हम आगे इसमें कुछ और देख रहे हैं। कमल एक फूल का नाम है, ये हम सभी जानते हैं कि कमल एक फूल का नाम है। कलम लिखने की चीज है, ये भी हम जानते हैं। परंतु लमक, जो कि ये शब्द था ल म क लमक, को पढ़कर कोई भी चित्र हमारे दिमाग में नहीं आता, इसका कोई अर्थ नहीं है, इसलिए यह शब्द नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि शब्द बनाने के लिए सही वर्णों को सही जगह रखना जरूरी है। मात्रा वाले शब्दों में ध्यान से सही मात्रा लगानी चाहिए। तो देखिए, खाली इसी बात से फर्क नहीं पड़ता कि हम कुछ भी वर्ण लेके और कुछ भी शब्द बना लें। अगर उस शब्द से कोई अर्थ नहीं निकल रहा तो यह शब्द नहीं माना जाएगा। शब्द सिर्फ वही माने जाएंगे जिनका कोई अर्थ निकलता है। जैसे यहां कमल और कलम का तो अर्थ निकलता है, परंतु लमक का कोई अर्थ नहीं है, तो ये शब्द नहीं माना जाएगा। इस पाठ में हमने क्या सीखा? इस पाठ में हमने सीखा वर्णों को मिलाकर शब्द बनाए जाते हैं।
तो जो हमारे बावन वर्ण हैं, जिनमें ग्यारह स्वर थे और तैतीस व्यंजन थे और बाकी हमने और व्यंजन भी देखे थे, इन सबों को मिलाकर हम सारे शब्द बना सकते हैं और सारी मात्राएँ लगा सकते हैं। हर शब्द का अर्थ होता है। अर्थ वाले शब्द बनाने के लिए सही वर्णों को सही जगह रखना ज़रूरी है। मात्रा वाले शब्दों में सही मात्रा लगानी चाहिए, अन्यथा हमारा शब्द गलत हो जाएगा और हो सकता है उसका कोई अर्थ भी ना निकल पाए। इसलिए हमें सही मात्रा और सही शब्दों का चुनाव करना होता है अगर हम अपनी सही बात को लिखना चाहते हैं तो। अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं। यहाँ कुछ अभ्यास दिए हुए हैं, बच्चों को इन अभ्यासों को देखकर और उनको करना है। जिस प्रकार ये एक चित्र बना हुआ है, ये चित्र है अदरक का। इसमें अ प्लस द प्लस र प्लस क और इन सभी को मिला के हम बनाएँगे अदरक। इसी तरीके से ये एक बतख है। बतख के लिए हम किस किस वर्ण को मिलाते हैं? ब प्लस त प्लस ख, बतख। ये है मगर, म प्लस ग प्लस र, मगर। ये है शलगम, श प्लस ल प्लस ग प्लस म, शलगम। ये है बस, ब प्लस स, बस। ये है थर्मस, थ प्लस र प्लस म प्लस स, थर्मस। आगे देखते हैं, चित्र देखिए और वर्णों को सही जगह रखकर उसके नाम लिखिए। ये चित्र किसका है? सभी जानते हैं ये आम है, मगर ये गलत तरीके से यहाँ लिखा हुआ है म आ, जबकि होना सही चाहिए आ म। इसी तरीके से ये इमली है और यहाँ गलत शब्द क्या लिखा हुआ है? ली म ई, जबकि होना चाहिए था ई म ली। ये एक बुढ़िया है, यहाँ लिखा हुआ है या बूढ़ी, जबकि होना चाहिए बूढ़िया, बुढ़िया। तो इस तरीके से हम किस तरीके से नए शब्द बनाना सीख गए और अब हम शब्दों को सही तरीके से रख के उनका अर्थ भी निकाल सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे कुछ और गलत शब्द लिखे हुए हैं, जैसे ये लड़का है लेकिन लिखा हुआ है का डल, जबकि होना चाहिए ल ड का। यहाँ ये तोता है, लिखा हुआ है तातो, होना चाहिए तो ता। इसी प्रकार यहाँ लिखा हुआ है व ना, जबकि ये है नाव, तो होना चाहिए ना व। ये है चारपाई, तो यहाँ क्या लिखा हुआ है ई पार चा, जबकि होना चाहिए चा र पा ई, चारपाई। ये है तरबूज, लिखा हुआ है बूझ तर, होना क्या चाहिए त र बू ज, तरबूज।
अब तीसरा अभ्यास देखते हैं। वर्णों में सही मात्रा जोड़कर शब्द बनाइए, चित्रों को शब्दों को चित्रों से मिलाइए। तो यहाँ देखिए कुछ अभ्यास दे रखे हैं, जैसे त त ल, इसमें छोटी ई की मात्रा और इसमें बड़ी ई की मात्रा लगा के हम बना सकते हैं तितली, और तितली को हम जोड़ेंगे यहाँ तितली से। तो आप इस प्रकार यहाँ चित्रों को देखकर और यहाँ आधे वर्णों को देखकर सही मात्रा लगा के और आप सही शब्द लिख सकते हैं। ये अभ्यास बच्चों को करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं।